Hello friends, welcome to my channel. मेरा नाम है शेखर और आप लोग अभी देख रहे हो job news everyday YouTube channel. तो फ्रेंड्स, मैं आज इस वीडियो में BSF radio mechanic and radio operator का जो मेडिकल होने वाला है उसका जो एडमिट कार्ड है वो कब तक जारी कर दिया जाएगा उसको लेकर बात करने वाला हूँ। और गाइस, आपका जो एडमिट कार्ड है वो आप लोगों को कैसे मिलेगा इसके ऊपर भी डिस्कस करने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर देना एंड दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो गाइज़, पहले बात करें आप लोगों का जो एडमिट कार्ड रिलीज़ को लेकर, एडमिट कार्ड रिलीज़ को लेकर। तो गाइज़, अगर मेरा बैकग्राउंड में कोई भी म्यूज़िक आ रहा है तो उसके लिए मैं आप लोगों से माफ़ी मांगना चाहता हूँ, because मेरे इधर पार्टी का एक प्रोग्राम चल रहा है तो इसलिए ऐसा साउंड आ रहा है। गाइज, बात करें एडमिट कार्ड रिलीज डेट को लेकर, तो आज या कल आप लोगों का जो एडमिट कार्ड है वो दे देना चाहिए। मतलब कि आप या आज या कल आप लोगों का जो एडमिट कार्ड है वो आप लोगों को 90 से 97% श्योरिटी की देखने को मिल जाएगा। तो ये हो गया आप लोगों का एडमिट कार्ड रिलीज डेट को लेकर। गाइज, अभी बात करें एडमिट कार्ड जो है आप लोगों को कैसे मिलने वाला है। तो एडमिट कार्ड गाइज, पहले बात मैं आप लोगों को बोल देना चाहता हूँ जो कि इम्पोर्टेंट है, पोस्ट ऑफिस के थ्रू आप लोगों को नहीं दिया जाता है। जो भी एग्जामिनेशन का अप्लाई ऑनलाइन में होता है उसका जो एडमिट कार्ड है वो कभी भी ऑफलाइन तरीके से नहीं आता है। आपका जो एडमिट कार्ड है वो आप लोगों का जो ईमेल होता है फॉर्म फिलअप के समय आप जो ईमेल का दिया था उधर फाइनल सबमिट के समय, वही ईमेल में आप लोगों को आपका जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड कर पाओगे एंड उधर ही आप लोगों को भेज दिया जाएगा। एंड गाइस, सेकंड स्टेप की मेथड की बात करें तो आप लोगों को, आप लोग जो BSF का ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें भी आप लोगों का एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। आप लोग पहले BSF का ऑफिशियल वेबसाइट में एंटर हो जाना। इसके बाद गाइस एक एडमिट कार्ड का ऑप्शन आएगा जिसमें आप लोग आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड से लॉगिन होकर और कैप्चा कोड फिल कर कर आप आपका जो एडमिट कार्ड है उसको डाउनलोड कर पाओगे। और गाइस बात करें आप लोगों का जो रीमेडिकल है उसको लेकर, तो मेडिकल ख़त्म होने के लगभग एक से दो वीक के अंदर आप लोगों का जो रीमेडिकल का पेपर होता है, फाइनल पेपर, आप फिट या अनफिट, उसका पेपर आप लोगों को एआरओ में जमा देना होता है। तो गाइज़ ये था BSF का जो एडमिट कार्ड है उसको लेकर एक इम्पॉर्टेंट वीडियो। वीडियो को गाइस कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बोलना। और गाइस मैं फिर भी बोल रहा हूँ, कोई भी मेरे को गंदा कमेंट मत करना, because अच्छा नहीं लगता है। गंदी गंदी कमेंट क्यों कर रहे हो? अगर कोई भी दिक्कत है तो नॉर्मली मेरे को कमेंट किया करो, ऐसा गंदी कमेंट मत किया करो, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही है गाइस, सब, सब लोग अच्छे रहना। Thank you.